So guys finally Realme 11 series की चाइनीज मार्केट के अंदर लॉन्च डेट निकलकर सामने आ चुकी है और ये सीरीज चाइनीज मार्केट के अंदर 10 मई को लॉन्च की जाएगी। इस सीरीज में दोस्तों तीन स्मार्टफोन्स लॉन्च किए जाएंगे, जिसमें realme 11 होगा, इसका प्रो वेरिएंट रहेगा, साथ ही दोस्तों इसका एक प्रो प्लस वेरिएंट भी आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं realme 11 pro plus smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में और देखेंगे इसकी ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है और क्या प्राइसिंग वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन की हो सकती है। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहें। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि realme की नंबर सीरीज के अंदर काफी कमाल के स्मार्टफोन्स काफी बढ़िया डिजाइन के साथ में आपको देखने को मिलते हैं। अब इसी नंबर सीरीज में realme की 11 सीरीज जल्द ही लॉन्च होने वाली है, तो फटाफट से बात करते हैं इस सीरीज के realme 11 pro plus smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में और देखेंगे इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहने वाला है। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है, जिसके बैक साइड में आपको लेदर की बॉडी देखने को मिलती है, साथ ही रियर साइड में एक सर्कल के अंदर triple camera setup flash light के सपोर्ट के साथ में आपको मिल जाएगा। और अगर वही बात करते हैं स्मार्टफोन की फ्रंट साइड की, तो फ्रंट साइड में एक बड़ी कर्व डिस्प्ले पंच होल के कटआउट के साथ में आएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन की डिजाइन काफी स्टाइलिश है और डेफिनेटली काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.74 इंचेस की एक ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक कर्व डिस्प्ले रहेगी, साथ ही फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में काफी बढ़िया रहने वाले हैं और व्यू एक्सपीरियंस भी काफी कमाल का आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो ऐसा एक्सपेक्टेड है गाइस कि यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 7020 चिपसेट देखने को मिल सकता है, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है। तो काफी कमाल की गाइस यहाँ पर आपको स्पीड वगैरह देखने को मिलेगी और गेमिंग वगैरह भी दोस्तों काफी कमाल की यहाँ पर आप कर सकेंगे। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको सिक्सटीन जीबी तक के रैम ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जो कि फाइव ट्वेल्व जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएंगे। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की मेन हाईलाइट के बारे में, जो कि रहेगा दोस्तों फोन का कैमरा। जी हाँ गाइस यहाँ पर आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा 200 मेगापिक्सल का, जो कि ओआईएस के सपोर्ट के साथ में आएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का wide angle lens and 2 megapixel का माइक्रोस्कोप लेंस देखने को मिलेगा। और अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में, तो फ्रंट साइड में 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। तो कैमरा वाइज दोस्तों स्मार्टफोन काफी बढ़िया ऑप्शन आप सबके लिए रहेगा। अगर आपको कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन चाहिए तो डेफिनेटली आप realme के इस फोन की तरफ जा सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों स्मार्टफोन के आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, जिसके दोनों वेरिएंट्स में आपको फाइव थाउजेंड एमएच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जिसमें एक स्मार्टफोन के अंदर आपको 80 वाट की फास्ट चार्जिंग और दूसरे में आपको 100 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो बैटरी बैकअप दोस्तों स्मार्टफोन का काफी बढ़िया रहेगा। इसके साथ ही दोस्तों 80 वाट और 100 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, तो काफी जल्दी स्मार्टफोन्स को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं।
अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा। साथ ही टाइप सी के सपोर्ट के साथ साथ एनएफसी का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर वर्क करेगा तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है अप्रॉक्स थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों ये सीरीज फिलहाल दस मई को चाइनीज मार्केट के अंदर लॉन्च होने वाली है और इसके एक या फिर दो महीने बाद आपको इंडियन मार्केट के अंदर भी देखने को मिल सकती है। सो इसी थी सारी इन्फॉर्मेशन realme 11 series के realme 11 pro plus smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपको कोई और भी कमेंट हो गई तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में गाइस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए good bye, have a nice day.